आज अपन करेंगे concept of Ethology, व्यवहारिकी की अवधारणाएँ। स्टूडेंट, इससे पहले लास्ट चैप्टर में अपन ने Ethology का इंट्रोडक्शन और उसकी हिस्ट्री पढ़ी थी अपन ने, ठीक है, कि इंट्रोडक्शन में कि व्यवहारिकी किसे कहते हैं और हिस्ट्री के अलग-अलग साइंटिस्ट ने Ethology के लिए जो व्यूज़ दिए थे उन सबको अपन ने पिछली क्लास में पढ़ा था, ठीक है। और आज अपन पढ़ेंगे concept of Ethology. तो सबसे पहले देखिए, इसमें सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे है concept of fix action pattern, जिसको शॉर्ट फॉर्म में जिसको शॉर्ट फॉर्म में क्या कहा जाता है, एफ ए पी भी कहा जाता है, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसमें देखिए कि एफ, इसमें इसको किस तरह से कि एफ ए पी क्या है, कि फिक्स एक्शन पैटर्न जो है किसे कहा जाता है कि यह इनेट या इनबॉर्न, ठीक है, इनबॉर्न मतलब जो जन्म से हो, ठीक है, कि इस प्रकार का व्यवहार है जो किसी भी species specific fix stereotype coordinated motor activities का एक सीक्वेंस होता है। समझ में आ गया आपको कि कैसा होता है, जन्मजात व्यवहार होता है जो किसी जाति विशेष स्थायी रूढ़ प्रकार का समन्वयित प्रेरक क्रियाओं का क्रम होता है, फिक्स एक्शन पैटर्न या स्थायी क्रिया क्रम कहलाता है। समझ में आ गया। इस प्रकार का जो व्यवहार होता है ना स्टूडेंट्स, वो किसी भी जाति विशेष में उसके जन्म से पूर्व किसी अनुभव के द्वारा प्राप्त नहीं होता है, वो, वो उसके अंदर अपने आप होता है कि इस प्रकार का व्यवहार जो होता है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, ठीक है, जीन्स के द्वारा ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, इसको फिक्स एक्शन पैटर्न कहा जाता है कि ये एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जीन्स के थ्रू जाता है, ठीक है, समझ में आ गया। अब एक दूसरा प्रकार का व्यवहार होता है जिसे अपन एक्वायर्ड कहते हैं। एक्वायर्ड बिहेवियर वो होता है जिसमें कि क्या होता है, जिसको कि अपन अनुभव के द्वारा प्राप्त करते हैं, वो कहलाता है एक्वायर्ड बिहेवियर, कि जिसे जंतु अपनी पूरी लाइफ टाइम में अर्जित करता है, ठीक है, इसलिए उसको एक्वायर्ड बिहेवियर के नाम से उसको जाना जाता है। समझ में आ गया आपको। अब इसमें देखिए कि इसमें क्या होता है कि और इसमें एक्वायर्ड जो होता है वो कैसे प्राप्त होता है कि एक तो अपन अनुभव से प्राप्त करते हैं, दूसरा कि जैसे कोई एक ही काम को जब बार-बार निश्चित क्रम में दोहराया जाता है ना, तो उसके व्यवहार की अभिव्यक्ति क्या होती है, हो जाती है। भाई कोई आपके सामने कोई चीज़ बार-बार किसी चीज़ को दोहरा रहा है तो आप उसके प्रति क्या हो जाओगे, हैबिचुअल हो जाओगे, ठीक है, समझ में आ गया। तो इस प्रकार का व्यवहार क्या कहलाता है, एक्वायर्ड बिहेवियर के नाम से इसको जाना जाता है। अब देखिए इसमें कि जो फिक्स एक्शन पैटर्न के व्यवहार है उसमें क्या-क्या स्पेसिफिक कैरेक्टर्स जो होते हैं उसके अंदर होते हैं। सबसे पहले कि इनका जो ओरिजिन होता है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टाइप का होता है, ठीक है, इनका पूर्व अनुमान जो है लगाया जा सकता है, ये थोड़े सटीक होते हैं और इनकी अभिव्यक्ति पर अनुभव का कोई इफ़ेक्ट जो है इसके ऊपर नहीं पड़ता है। ये स्पीशीज स्पेसिफिक होते हैं और ये प्राइमरी जो होते हैं स्टिमुलस पर डिपेंड करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। अब इस प्रकार के व्यवहार में जैसे टैक्सेस है, रिफ्लेक्स एक्शन है, लर्निंग है या अन्य जन्मजात या सहज प्रकार की जो भी बिहेवियर है वो इसके अंदर शामिल किए जाते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल इंसेक्ट्स है, इंसेक्ट में सोशल बिहेवियर पाया जाता है। सोशल बिहेवियर उनमें कैसा होता है, इनेट होता है, इनबॉर्न होता है, उसको इसके लिए सीखना नहीं पड़ता है। इसी प्रकार स्पाइडर है, मकड़ी वेब बनाती है, ठीक है, तो वो भी उसके अंदर क्या होता है, इनबॉर्न होता है। पक्षियों में पेरेंटल केयर पाई जाती है, तो ये सब चीज़ें क्या होती है, इनबॉर्न होती हैं। अब जैसे ह्यूमंस में बेबी का हंसना, रोना, ये सब क्या होती है, इनबॉर्न होती हैं और ये किसके एग्जाम्पल है, एफ ए पी के एग्जाम्पल है। ठीक है, अब देखिए फ्रॉड और मेडागोरी नामक साइंटिस्ट ने इसमें इनेट जो बिहेवियर है इसके ऊपर स्टडी किया था। लॉरेंज और टिनबर्जन नामक साइंटिस्ट ने बताया था कि जो ये फिक्स बिहेवियर है ये रिफ्लेक्स एक्शन से जटिलता के आधार पर डिफरेंट होता है। ठीक है, और इसके लिए उन्होंने किसने, लॉरेंस टिनबर्जन नामक जो साइंटिस्ट ने इसलिए इसको प्रूव करने के लिए उन्होंने कई एग्जाम्पल्स जो हैं इसको दिए थे। तो सबसे पहला जो एग्जाम्पल उन्होंने इसके लिए दिया था, उन्होंने इसका गिलहरी का एग्जाम्पल इसके लिए दिया था कि उन्होंने क्या किया था कि कुछ जैसे गिलहरी है, ठीक है, कि गिलहरी को क्या पसंद होती है, पीनट्स, मूंगफली जो होती है उसको बहुत पसंद होती है। ठीक है, तो उसने क्या किया कि कुछ जो गिलहरियाँ हैं उनको अपने, अपनी जाति के जो मेंबर्स थे उनको सेपरेट रखकर उनके अलग आइसोलेट कर दिया उनको। ठीक है, आइसोलेट करने के बाद उनको जो खाने में जो है उनको कभी भी उनको पीनट्स उन्होंने नहीं दिया। ठीक है, तो उसको उसका स्वाद नहीं पता पड़ा, लेकिन और उसको कुछ टाइम के लिए उन्होंने क्या किया उसको कि सीमेंट के जो फर्श होते हैं ना अपने फ्लोर जो होते हैं, उस सीमेंट के फ्लोर पर उनको पिंजरे में छोड़ दिया और फिर उनको बहुत सारी पीनट्स जो है उनको फूड में दी गई। तो जैसे गिलहरी का नेचर क्या होता है कि कुछ नट्स तो उसने खाई और खाने के बाद वो मिट्टी को जैसे खोदती है ना, खोद कर फिर उसके अंदर वो उसको जमा करती है। तो उसने क्या किया, अपनी आदत के अनुसार उस सीमेंट के फर्श को उसने खोल खोदना शुरू किया, लेकिन वो फर्श किसका था, सीमेंट का था, इसलिए वो उसके अंदर उसको खोद नहीं सकती थी। समझ में आया ना कि सीमेंट का फर्श होने के कारण वो उसको नहीं खोद पाई, लेकिन उसने अपने इस बिहेवियर को शो किया। समझ में आ गया कि उसने अपने नट्स को ज़मीन खोद कर उसे मिट्टी में दबाने का जो उसका बिहेवियर था ना, उसको शो किया। तो इस प्रकार का जो नेचर होता है ना, वो क्या किसको शो करता है, फिक्स एक्शन को शो करता है। ठीक है, समझ में आ गया कि इन्नेट बिहेवियर जो है उसको शो करता है। ऐसा ही एक एग्जाम्पल और देखते हैं अपन। इसमें जैसे एग्जाम्पल है कि ग्रे लेग गूज जो है उसमें वो कहाँ पर कि ये जो बर्ड्स होते हैं ना, वो जैसे जो ये मैदान वगैरह होते हैं ना, मतलब मैदानी इलाके जगह होते हैं, वहाँ पर शैलो जो होते हैं अपने नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, अपने नेस्ट को बनाते हैं मैदानी इलाकों में। ठीक है, और उसमें मैदानी इलाकों में क्या करते हैं कि ये अपने एग को जो जैसे ही उनके नेस्ट से बाहर की साइड गिरने लगते हैं ना, तो एक स्पेसिफिक स्पेशल सीक्वेंस में उनको वापस उनके नेस्ट में वो उनको लुढ़का देते हैं। ठीक है, और इसके लिए भी ये क्या करते हैं, एक तरह से का बिहेवियर जो है ना शो करते हैं। कैसा बिहेवियर शो करते हैं कि सबसे पहले तो क्या करते हैं कि जो एग बाहर की ओर जा रहा है, लुढ़क रहा है, पहले ये उसको देखते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। देखने के बाद ये थोड़ा सा कुछ ऊंचा होते हैं और ऊंचा होने के बाद अपनी बीक से उसको टच करने की कोशिश करते हैं और फिर बाद में अपनी जो बीक है उस पर उसको स्थापित, जैसे होता है टंग के ऊपर उन्होंने ले लिया उस एग को और उसको लुढ़का देते हैं। जैसे होती है ना अपन कोई चीज़ फेंकते हैं, इस प्रकार से उसको क्या करते हैं वो लुढ़का कर वापस अपने नेस्ट में डाल देते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। तो इस प्रकार का जो बिहेवियर है ना वो ग्रे लेग लूज में ही देखने को मिलता है। ये किसी भी कंडीशन में रहें, किसी भी जगह पे रहें, इनको इस प्रकार का बिहेवियर जो है इसके अंदर पाया जाता है। और ये क्या है, F A P, fix action pattern की विशेषता है। ठीक है, समझ में आ गया। अब ये फिक्स एक्शन पैटर्न जो होते हैं सिंपल होते हैं, लेकिन ये स्पेसिफिक स्टिमुलस के द्वारा ही इनको स्टिमुलेट किया जा सकता है। ठीक है, और इसमें अब जैसे गूज है, गूज का इसमें स्पेसिफिक स्टिमुलस क्या है कि अपने एग को देखना, क्या कहलाता है, साइन स्टिमुलस। अपने एग को देखना वो साइन स्टिमुलस क्या है लाता है, और उसको देखने के बाद ही ये अपने एग को क्या करती है, वापस नेस्ट में डालती है। देखिए ये आपको इसमें डायग्राम के द्वारा भी अपन को इस चीज़ को दिखा रखा है। ये देखिए लुकिंग टुवर्ड्स की, इसमें वो सबसे पहले अपने एग की ओर देख रही है, फिर उसके बाद देखने के बाद वो अपनी बीक से उसको टच करने की कोशिश कर रही है, टच किया और टच करने के बाद वो उसमें उसने अपनी बीक पर उसको ले लिया, एग को ही दिख रहा है ना आपको, ये एग को अपनी बीक पर ले लिया और यहाँ से उसको नेस्ट में वापस धकेल दिया। ठीक है, अब देखिए लॉरेंस नामक साइंटिस्ट ने बताया था कि जब कोई भी एनिमल जब फिक्स एक्शन पैटर्न को शो करता है तो उसको मतलब उस समय ऐसा फील होता है जैसे कि रिलीजिंग सम टेंशन, कि वो अपनी कुछ तनाव को, टेंशन को जो है अपने दिमाग से बाहर निकाल रहा है, उसको उससे रिलीफ मिल रहा है। जैसे कि कोई बहुत बड़ी चीज़ जैसे दिमाग से टेंशन हट गई तो ऐसा उसको फील होता है। तो इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है वैको रिलीज के नाम से इसको जाना जाता है।
ठीक है, समझ में आ गया क्या ना किस नाम से जाना जाता है, वैको रिलीज के नाम से इसको जाना जाता है। अब देखिए concept of sign stimulus. Sign stimulus जैसा भी बताया था कि इसको देखना, जैसे ग्रे लेग ल्यूज ने देखा ना कि एग को देखना क्या कहलाया, साइन स्टिमुलस। ठीक है, कि कंसेप्ट ऑफ साइन स्टिमुलस जो है ये भी फिक्स एक्शन पैटर्न की अभिव्यक्ति को इंड्यूस करता है और क्या कहलाता है, साइन स्टिमुलस कहलाता है। लॉरेंस नामक साइंटिस्ट ने सबसे पहले इसके बारे में बताया था। डेविड लेक 1943 ने बताया था कि यूरोपियन रॉबिन, अब इसने इन्होंने इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझाया। किसके द्वारा समझाया, एग्जाम्पल के द्वारा समझाया। कैसे बताया इन्होंने, उन्होंने बताया कि यूरोपियन रॉबिन बर्ड, ठीक है, उन रेड थोरेसिक रॉबिन्स पर हमला करती है। मतलब यूरोपियन रॉबिन बर्ड जो होती है रेड थोरेसिक, जिनका थोरेक्स रीजन रेड और कलर का होता है ना, उन पर क्या करती है, अटैक करती है। और कौन सी रेड रॉबिन पर अटैक करती है, जो उनके एरिया में एंटर करती है। ठीक है, जो उनके एरिया में जैसे ही रेड थोरेक्स रॉबिन जैसे ही अटैक करती है तो यूरोपियन रॉबिन क्या करती है, उनके ऊपर अटैक करती है। समझ में आ गया। अब इनका क्या हो गया, ये नेचर हो गया कि इनको रेड कलर को देखते ही क्या करना है, अटैक करना है। तो इनके सामने क्या किया गया कि इनके सामने कुछ मॉडल्स जैसे बना देते हैं ना अपन, कि कुछ नकली निर्जीव जो मॉडल है ना उनको बनाया गया, उनके समान जो रेड थोरेसिक रॉबिन्स थे ना उनके समान बनाए गए और उनका जो ये रेड थोरेसिक रीजन है उसको रेड कलर से रेड कर दिया गया। ठीक है, समझ में आ गया। अब जैसे ही इन्होंने यूरोपियन रॉबिन ने इनको देखा तो उनको तो क्या हुआ कि उनको देखते ही उन्होंने उसके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो इसमें क्या है कि इसमें रेड कलर का जो थोरेक्स है ना वो उनके लिए एक तरह से स्टिमुलस का कार्य करता है। समझ में आ गया कि उनको, उनको क्या था दिमाग में कि हमको रेड कलर को देखते ही क्या करना है, अटैक करना है। तो उन्होंने उसके लिए क्या किया कि मॉडल बना के रख दिए, उनके ऊपर थोरेक्स को रेड कलर का कर दिया। लेकिन जैसे ही यूरोपियन रॉबिन ने उनको देखा, मॉडल को भी देखा और उसके ऊपर उन्होंने अटैक करना शुरू कर दिया। तो इसमें यहाँ पर क्या है कि रेड कलर जो है ना वो एक तरह से किसका फंक्शन करता है, स्टिमुलस, साइन स्टिमुलस के रूप में फंक्शन करता है। ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। देखिए इसका डायग्राम भी दिखा रखा है आपको कि किस प्रकार से देखिए उसके ऊपर देखते ही अटैक करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये उनके अग्रेसिव बिहेवियर के लिए किसका फंक्शन करता है, रेड कलर स्टिमुलस का कार्य करता है कि देखिए इस प्रकार से उसने उसको देखते ही अटैक करना शुरू कर दिया। देखिए और इसका सेकंड एग्जाम्पल जो है दे रखा है कि हैरिंग गर्ल्स के जब बेबी होते हैं ना तो उनको क्या करता है कि अपने उनके पेरेंट्स की जो येलो बीक होती है, ठीक है, और उस येलो बीक पर रेड स्पॉट होता है। तो जैसे ही उनको ये, उनका नेचर ये था कि जैसे ही अपन इस रेड स्पॉट को टैपिंग करेंगे ना, थपथपाएंगे, तो उनके पेरेंट्स उनको क्या देंगे, फूड देंगे। ठीक है, समझ में आ गया? फूड देंगे। अब इसके लिए क्या किया गया कि साइंटिस्ट ने क्या किया कि है ना, उसके कार्डबोर्ड से है ना, उनका वही मॉडल बनाए गए। मॉडल बनाने के ऊपर उनकी जो बीक है ना, उसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट कलर कर दिए गए, ठीक है, और अलग अलग निशान के लिखा लगाए और उन्हें उनके सामने रखा गया। फिर जब उनको उनकी बेबी के सामने रखा गया तो बेबी ने क्या किया कि सबसे पहले सबसे ज़्यादा बार जो येलो कलर के ऊपर रेड स्पॉट था ना, उन्होंने उसको सबसे ज़्यादा बार थप थपाया, ठीक है, क्योंकि उनका नेचर कैसा था कि उनको पता था कि हमको रेड स्पॉट को देखते ही क्या मिलेगा, फूड मिलेगा, तो उन्होंने उसको रेड स्पॉट को सबसे ज़्यादा दबाया। ये देखिए इसमें दिखा रखा है अपन को, जैसे ये देखिए रेड है, ये रेड, ये ब्लैक, ये ब्लू, ये वाइट है ना, ऐसे अलग अलग कलर कर रखे हैं। अब इसने इन्होंने जैसे ये यहाँ पर दिखा रखा है इस प्रकार से जो बेबी है ना किस प्रकार से वो कर रहा है, तो ये रेड कलर वाले जो हैं, जहाँ इस पर ये स्पॉट है येलो बीक पर रेड स्पॉट, इसको हंड्रेड परसेंट जो है इन्होंने थपथपाया। बाकी सबको जैसे ब्लैक, ब्लू, वाइट, इनको सबको eighty six percent, eighty five percent, seventy one percent, thirty percent, तो अलग अलग प्रकार से उन्होंने इसकी टैपिंग की, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये क्या है, इन्नेट बिहेवियर है। और रेड कलर क्या है इसमें, रेड कलर जो है वो एक तरह से इनके लिए स्टिमुलस का फंक्शन करता है कि रेड कलर को देखते हुए वो क्या होता है, उद्दीप्त हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट है ऑडिटरी साइन स्टिमुलस, कि इसमें क्या किया गया कि इसमें जो ग्लास का जो केज है ना, उसमें जो चिक है उसको टर्की हैन जो है वो उसको तब तक छुड़ाने की कोशिश नहीं करती है जब तक कि वो उसकी आवाज़ नहीं सुन लेती, डिस्टेंट क्राइस, ठीक है। ये देखिए डायग्राम में दिखा रखा है अपन को, ये देखिए कि यहाँ पर जो है ग्लास केज के अंदर ये चिक है और ये यहाँ पर टर्की हैन है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसको जैसे ही, और इसका नेचर क्या है कि वो जब तक उसको सुनती नहीं है ना तब तक वो उसको बचाने की कोशिश नहीं करती है, ठीक है। और ग्लास केज में क्या है कि ग्लास में से उसको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही, वो सिर्फ इसको देख रही है, देखने से वो उसको नहीं करती है। लेकिन जैसे ही उसको आयरन नेट के इसमें केज में रख दिया जाता है तो जैसे ही वो उसको उसकी आवाज़ सुनती है ना, तो आवाज़ सुनने के बाद क्या होती है, वो तुरंत एक्टिव हो जाती है, ठीक है, और उसको बचाने की कोशिश करने लग जाती है, ठीक है। तो उसकी जो चीख पुकार है, चीख की जो चीख पुकार है ना, वो एक तरह से इसके लिए क्या करती है, स्टिमुलस का फंक्शन करती है। समझ में आ गया कि ये उसके लिए स्टिमुलस का फंक्शन करती है। अब देखिए केमिकल स्टिमुलाई है कि कुछ इंसेक्ट जो होते हैं ना, वो स्पेशल टाइप की जो स्मेल होती है ना, उससे संबंधित जो प्लांट्स होते हैं ना, उनकी ओर अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। ऐसे ही सिटोना सिलेंड्रिकॉलिस जो है, ये एक सुरसुरी है, जानते होंगे आप। कुमेरिन नामक जो एलिमेंट है, तत्व है, उसकी स्मेल की ओर क्या होती है, वो अट्रैक्ट होती है कि वो स्पेशल स्मेल की ओर ही अट्रैक्ट होते हैं। ब्यूटेंडॉन नामक साइंटिस्ट ने 1955 में बताया था कि जो मेल सिल्कवर्म होता है ना, वो फीमेल की ओर जो होता है ना, वो उसके स्पेसिफिक स्मेल के कारण ही उसकी ओर अट्रैक्ट होते हैं। इसके लिए उनको मतलब एक तो इसमें देखने का या कोई और स्टिमुलस जो होता है ना, इसके लिए आवश्यक नहीं है, केवल स्मेल जो होती है ना वो ही इसके लिए आवश्यक है। तो इस प्रकार का स्टिमुलस क्या कहलाता है? केमिकल स्टिमुलस ये कहलाता है। ठीक है, कि फ्री नामक साइंटिस्ट ने बताया था 1961 में कि जो वर्कर हनी भी होती है वो ह्यूमन बीइंग के पसीने की स्मेल से ही और उसके डार्क कलर से ही क्या होती है, स्टिमुलेट होती है और स्टिमुलेट होकर उनको डंक मारती है। ठीक है, अब इसके बाद देखिए सुपर नॉर्मल स्टिमुलाई कि वैज्ञानिकों ने कुछ ऐसे सुपर नॉर्मल जो है टाइप जो है तैयार किए हैं जो जंतुओं के द्वारा विशेष अभिक्रिया को व्यक्त करने के लिए प्राकृतिक वस्तु की तुलना में अधिक दक्ष सिद्ध हुए हैं। ठीक है, उन्होंने इसमें जैसे एक्सपेरिमेंट किया था कि हेरिंग गर्ल्स और ग्रे लेग लूज जो बर्ड्स हैं कि वो के अंडों के साथ जब अदर स्पीशीज़ के एग को उन्होंने अदर स्पीशीज़ का बड़े एग को उन्होंने उसके साथ रख दिया। ठीक है, तो इन बर्ड्स के एग तो कैसे थे, स्मॉल साइज़ के थे, और अदर स्पीशीज़ के एग कैसे था, लार्ज साइज़ का था। तो उन्होंने इन बर्ड्स ने क्या किया कि स्मॉल साइज़ के एग को छोड़कर उनके साथ जो दूसरी स्पीशीज़ का लार्ज साइज़ का एग रखा गया था उसको इंक्यूबेट करना शुरू कर दिया। ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया ना कि दूसरे लार्ज साइज़ के एग को स्टिमुलेट करना शुरू कर दिया। तो इस प्रकार का जो स्टिमुलस होता है वो क्या कहलाता है, सुपर साइन स्टिमुलस के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, समझ में आ गया। अब इसी प्रकार क्या है, हेरिंग गर्ल के जो चिक्स हैं जब इनके पेरेंट्स के वास्तविक स्वरूप के अनुरूप बीक के, ठीक है, समझ में आया कि बीक के टाइप पर और उसमें कृत्रिम पतली लंबे आकार की चोंच जिसके एक सिरे पर लाल साइन उन्होंने लगा दिया गया और तीन स्थानों पर क्या किया दिया दिया, वाइट बार्स जो है उसकी खींच दी गई। समझ में आ गया ना कि जो हेरिंग गर्ल के जो चिक्स हैं उनके पेरेंट्स को क्या कर दिया गया, उनके पेरेंट्स की बीक की जो टाइप है ना उस पर पतली और लंबे आकार की चोंच है ना उस पर लगा दी गई उसकी, और उस लंबे आकार की मतलब मॉडल तैयार किया गया। उस मॉडल पे उनकी तो पतली है ना, उसके आर्टिफिशियल बीक लगा दी उसके ऊपर, उसका साइज़ कैसा कर दिया, उसको लॉन्ग कर दिया, उसके एक साइड पर रेड कलर लगा दिया और रेड कलर लगाने के बाद उस पर वाइट कलर की बार्स जो है ना, तीन जगह पर वाइट कलर की बार्स जो है उस पर बना दी गई, ठीक है। और उनको बच्चों को जो उनके चिक थे उनके सामने उसको रखा गया, तो जो उनके चिक थे उन्होंने क्या किया कि जो आर्टिफिशियल बीक थी ना उसको ज़्यादा बार थप थपाया, ठीक है। समझ में आ गया, क्योंकि ये अपन पहले भी पढ़ चुके हैं कि इनमें क्या था कि इनके जो बेबीज़ थे उसमें ये था कि उनको रेड स्पॉट को देखना ही क्या करना है, उसको टैपिंग करनी है, उसको थपथपाना है। और वो क्यों थपथपाते थे, क्योंकि उनको पता था कि अगर हम इस रेड स्पॉट को थपथपाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, फूड मिलेगा, ठीक है। और ये जो एग्जाम्पल है कि आर्टिफिशियल बीक का, ये किसका एग्जाम्पल हो गया एक तरह से, सुपर नॉर्मल मॉडल का। समझ में आ गया। सुपर नॉर्मल मॉडल जो है वो शिशुओं को, उनके बेबीज़ को है ज़्यादा पसंद आते हैं। और ये क्या है, साइन, साइन स्टिमुलस, क्या कहलाता है ये, साइन स्टिमुलस कि किसी चीज़ को देखने के बाद उसके प्रति हैबिचुअल हो जाना साइन स्टिमुलस कहलाता है। देखिए ये डायग्राम में अपन को बता रखा है कि इस प्रकार से ये तो है ओरिजिनल, कौन सी, ये तो है ओरिजिनल टिपिकल शेप बीन, ठीक है। और यहाँ पर इसमें क्या बना, ये बना दी गई आर्टिफिशियल बीक, बीक थोड़ी सी लॉन्ग कर दी गई, रेड स्पॉट पे या इसमें वाइट धारियाँ जो है इसके ऊपर बना दी गई। और ये क्या है, model of super normal beak, ठीक है। समझ में आ गया आपको स्टूडेंट्स। तो इस प्रकार किसी भी ऑर्गेनिज्म के द्वारा अभिव्यक्त की गई अभिक्रिया एक से अधिक उद्दीपन लक्षणों द्वारा प्रभावित होती है, ठीक है। कब तक प्रभावित होती है, जब तक कि इनके प्रभाव जो होते हैं एक दूसरे के सप्लीमेंट होते हैं, तब तक ये एक दूसरे से प्रभावित होती हैं, ठीक है। और इस प्रकार के जो स्टिमुलस है ना, जैसे कलर के प्रति, डिस्टेंस के प्रति, क्या कहलाते हैं ये, ये लॉ ऑफ स्टिमुलस समेशन इनको कहा जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आपको समझ में आ गया होगा, ओके।